Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर करने लगी हूँ, hair wash and towel drying की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। जशन की वीडियो तो आप सब वैसे भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो होप गाइस आपको ये वाली वीडियो भी जशन की बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि गाइज़ आप सब वीडियो ज़रूर देखते हैं बट ना तो आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और ना ही वीडियो को लाइक करते हैं। तो प्लीज़ गाइज़ जशन के लिए ही वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो गाइज़ देखिए, हम आ, मुझे आज जशन को हेयर वॉश करवाना है। समर रूटीन है। वैसे तो मैं वीक में दो बार उसे हेयर वॉश करवाती हूँ, क्योंकि स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। अगस्त के महीने में तो इतनी ज़्यादा स्वेटिंग होती है ना, चिप चिप बाल करने लग जाते हैं उसके। उसके बाल तो वैसे भी इतने ज़्यादा लंबे हैं, इतने हैवी बाल हैं, उसे बहुत इचिंग होने लग जाती है, स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होती है, जिस वजह से ना मतलब तीन से चार दिन बाद ही उसे हेयर वॉश मुझे करवाना पड़ता है। तो गाइज़ आप सब बड़े अजीब से कमेंट करते हैं कि जशन को मतलब गर्ली हेयर स्टाइल करें या फिर ड्रेसेस वेयर करें। तो गाइज़ वो एक सिख बॉय है, मैं जस्ट उसके ब्रेड वगैरह की वीडियो शेयर कर लेती हूँ, क्योंकि ब्रेड तो हम वैसे भी बनाकर रख सकते हैं, बॉयज़ की भी बनाकर रख सकते हैं। वो एक सिख बॉय है, वो पूरा टाइम जूड़ा करके ही रखता है, पटका वेयर करके रखता है। कई लोगों को शायद ये नहीं पता कि हम सिख हैं, जशन एक सिख बॉय है, सरदार है। तो प्लीज़ आप थोड़ा सा कॉपरेट कीजिए। तो देखिए जशन के बालों पर मैंने अच्छी तरह से पानी डाला है। सबसे पहले उसके बालों को वेट किया है और अब मैं अपना सबसे फेवरेट वाला शैम्पू यूज़ करूँगी, जो मैं पिछले दो सालों से जशन के बालों में यूज़ कर रही हूँ। मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट वाला शैम्पू है। अगर आप इसे फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं ना, आयुर हर्बल शैम्पू है, Ayur Amla and Shikakai shampoo, बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है। अगर आप इसे फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हैं, सेकंड टाइम यूज़ कर रहे हैं, थर्ड टाइम यूज़ कर रहे हैं, तो आपको ये वाला शैम्पू ना थोड़ा सा ड्राई फील होगा कि आप इससे यूज़ करने से ना आपके बाल ड्राई हो गए हैं, बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए हैं। बट ऐसा सिर्फ दो या तीन बार ही लगेगा, उसके बाद आपके बालों पर ये बहुत अच्छी तरह से वर्क करेगा। इतना अच्छा वाला शैम्पू है, बिल्कुल नेचुरल इसके इंग्रेडिएंट्स है और इसकी क्वांटिटी भी हमें इतनी ज़्यादा मिलती है ना कि मतलब काफ़ी कम प्राइस में आप इसकी वन के जी की बॉटल बाई कर सकते हैं, आराम से दो महीने निकल जाते हैं ये वाला शैम्पू। और प्लस जशन के बाल ना इसी शैम्पू से इतने ज़्यादा लंबे हुए हैं। मुझे सिर्फ दो चीज़ें ही उसके बालों को लंबा करने के लिए लगी हैं, एक तो आयुर हर्बल शैम्पू, दूसरा मस्टर्ड ऑयल। शैम्पू करने के बाद अच्छी तरह से जब उसके बाल सूख जाते हैं ना, मैं मस्टर्ड ऑयल उसके बालों में लगाती हूँ, भर भर कर मस्टर्ड ऑयल लगाती हूँ, हैवी हेयर ऑयलिंग करती हूँ, क्योंकि उसके बालों में हमेशा हैवी हेयर ऑयलिंग ही होती है। ये दो चीज़ों से ही उसके बालों की लेंथ इतनी ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है, उसके बाल इतने ज़्यादा लंबे हो गए हैं।
कि मुझे और कोई चीज़ यूज़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, ना मैं कोई रेमेडी करती हूँ। अगर मैं किसी रेमेडी की वीडियो आपके साथ शेयर करती हूँ तो वो सिर्फ आपके लिए, क्योंकि आपको, आपके लिए वो वाली वीडियो हेल्पफुल हो, वो चीज़ आपको फ़ायदा करे। जशन को ऐसी कोई भी नीड नहीं है, ना तो उसे हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, ना इचिंग की प्रॉब्लम है, ना डेंड्रफ की प्रॉब्लम है। और रूटीन में बिल्कुल मैं दो चीज़ें ही यूज़ करती हूँ, आयुष शैम्पू और मस्टर्ड ऑयल। इसके अलावा मैं उसके बालों को लंबा करने के लिए कुछ भी नहीं करती हूँ। वो एक सिख बॉय है, पूरा वीक उसके बाल कवर रहते हैं, पूरा वीक उसके बालों में ऑयल लगा लगा रहता है, ब्रेड बनाकर रखती हूँ, कवर करके रखती हूँ, बिल्कुल खुला नहीं छोड़ती हूँ, जिस वजह से भी उसके बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हो गए हैं। तो देखिए ये वाला शैम्पू कितना अच्छा लेदर करता है, बिल्कुल हर्बल शैम्पू है, बिल्कुल नेचुरल शैम्पू है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि जशन की आइज़ में भी जा रहा है, बट इसका कोई भी नुकसान नहीं है। इसके इसे यूज़ करने से ना आपको एक्स्ट्रा कंडीशनर लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। थोड़े दिन आप इसे रेगुलर यूज़ करके देखिए, आपको इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो देखिए अच्छी तरह से मैंने दो बार उसके बालों में शैम्पू लगाया है। अब मैं पानी डाल रही हूँ उसके बालों में ताकि जितना भी शैम्पू है ना वो सारा उसके बालों में से निकल जाए। वैसे तो ये वाला शैम्पू बिल्कुल हर्बल नेचुरल शैम्पू है, बट फिर भी मैं पानी में मिक्स करके फिर ही यूज़ करती हूँ। आप भी ऐसे यूज़ कीजिए। हफ्ते में दो बार मुझे हेयर वॉश करवाना पड़ता है जशन को। तो वैसे भी हमें हर किसी को हफ्ते में दो बार हेयर वॉश ज़रूर करना चाहिए। पूरा वीक अपने बालों में ऑयल मत लगा कर रखिए, हफ्ते में दो बार हेयर वॉश ज़रूर कीजिए, ऑयलिंग ज़रूर कीजिए, अपने बालों को ड्राई बिल्कुल मत रखिए, ज़्यादा खुला मत रखिए, हमेशा आप ब्रेड बनाकर रखें, चाहे लूज़ ब्रेड बनाकर रखें, चाहे टाइट स्लीक ब्रेड बनाकर रखें या जूड़ा करके रखें। अगर आपके बाल लंबे नहीं हो रहे हैं तो आप परांदी वेयर कर सकते हैं, रिबन वेयर कर सकते हैं, इससे भी बाल बहुत जल्दी लंबे होते हैं। अगर गर्मियों में आपको डेंड्रफ की प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है, इचिंग की प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है, तो आप दही का यूज़ कर सकते हैं, शिकाकाई पैक का यूज़ कर सकते हैं। इसकी भी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोडेड है। दही बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करता है बालों पर, एज अ कंडीशनर भी वर्क करता है। तो देखिए जशन को मैंने हेयर वॉश करवा दिया। लास्ट में मैंने इस तरह से बन बनाकर ऊपर से अच्छी तरह से फिर से पानी डाला था ताकि कोई भी शैम्पू वगैरह बालों में ना रहा हो। तो देखिए गाइज़, अब मुझे उसके टावल ड्राइंग करनी है। सबसे पहले तो जब वो हेयर वॉश कर लेता है, मैं उसके बालों में से अच्छी तरह से टावल की हेल्प से ना उसके बालों से जितना भी पानी है उसे सोक करती हूँ ताकि पानी ना अच्छी तरह से टावल में आ जाए। कम से कम आधा पौना घंटा तो उसके बालों में से पानी निकलता ही रहता है।
हमें बहुत ज़्यादा टावल ड्राइंग नहीं करनी चाहिए। कुछ देर के लिए मैंने इसी तरह से उसके बालों में टावल बाँध दिया था। उसके बाद मैंने टावल ड्राइंग की है। बहुत ज़्यादा टावल ड्राइंग आपको नहीं करनी चाहिए क्योंकि वेट हेयर है। वैसे भी वेट हेयर पर जब हम टावल ड्राइंग करते हैं ना तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा उस टाइम वीक होते हैं। हमें टावल ड्राइंग बहुत ज़्यादा नहीं करनी चाहिए। आपको इसी तरह से ना टावल की हेल्प से बालों में से पानी को निकालना चाहिए। उसके बाद एयर ड्राई अपने बालों को होने दें, नेचुरली बालों को सूखने दें, सनलाइट में बालों को सुखाइए। बट ड्रायर वगैरह का यूज़ भी बहुत ज़्यादा कम आपको करना चाहिए। जशन के बालों में तो मैं बिल्कुल भी नहीं यूज़ करती हूँ, ना ही विंटर में ना ही समर में। नेचुरली मैं उसके बालों को सूखने देती हूँ। कम से कम तीन तीन घंटे तो लग ही जाते हैं उसके बालों को सूखने में। उसके बाद अच्छी तरह से मैं उसके बालों पर ऑयलिंग करती हूँ। तो देखिए टावल ड्राइंग मैंने उसके बालों में कर दी है। तो देखिए गाइस, नेचुरली उसके बाल, बालों को मैंने सूखने दिया है और अब उसके बाल अच्छी तरह से सूख चुके हैं। आप उसके बाल देख सकते हैं कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं, बालों की लेंथ कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है, बालों का कलर कितना प्यारा लग रहा है। होप गाइस आपने अभी तक वीडियो को लाइक ज़रूर किया होगा और चैनल को सब्सक्राइब भी किया होगा। तो चलिए गाइज़, अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.